Hello everyone, welcome to my channel HiFi Educator. So student, आज हम बात करने वाले हैं इकोनॉमिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जो कि आपके एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सो गाइस, पहला जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत में सबसे संपत्ति वाला राज्य कौन है। तो भारत में जो सबसे संपत्ति वाला जो राज्य है वो राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र है। कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र है। वही सेकंड क्वेश्चन आपसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, पूछा जाता है कि बताइए कि भारत का कितना परसेंट आबादी कृषि उद्योग पर निर्भर है। तो वो है 58.9% जो आबादी है वो कृषि उद्योग पर निर्भर है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। पूछा जाता है कि बताइए कि पीपीपी जिसे कहा जाता है परचेजिंग पावर प्रायोरिटी के आधार पर भारत का स्थान, तो भारत का जो स्थान है वो पीपीपी के आधार पर जो है वो तीसरे स्थान पर है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत में उच्चतम मानव विकास सूचकांक जिसे कहा जाता है एचडीआई किस राज्य में है? तो वो राज्य कौन सा है? केरल है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि जनसंख्या वृद्धि से आर्थिक विकास की गति पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो जनसंख्या वृद्धि से जो आर्थिक विकास की गति पर प्रभाव पड़ता है वो क्या हो जाती है? मंद हो जाती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मानव विकास सूचकांक में भारत का क्या स्थान है। तो मानव विकास सूचकांक में जो भारत का स्थान है वो 131 है, मतलब 131 है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पहला मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री ने तैयार किया था। तो पहला मानव विकास सूचकांक जो तैयार किए थे वो थे महबूब उल हक ने। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपसे कहूंगा कि चैनल पे अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे एग्रीकल्चर के इंपॉर्टेंट वीडियो आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है। तो कृषि क्षेत्र को ही क्या कहा जाता है? प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बहुत ही ज़्यादा और फंसाने वाला क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए कि शिक्षक द्वारा अपने पुत्र को पढ़ाना कौन सी क्रिया है। तो शिक्षक को अपने पुत्र को जो पढ़ाना होता है वो क्रिया दो टाइप्स की क्रिया होती है। पहला अनार्थिक क्रिया होती है और दूसरा आर्थिक क्रिया होती है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्रीकल्चर में पूछा जाता है कि बताइए कि कौन भारत सरकार का केंद्रीय बैंक है। तो भारत सरकार का जो केंद्रीय बैंक होता है वो होता है Reserve Bank of India. So guys next question भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, हर बार रिपीटेड होता है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन है। तो राष्ट्रीय विकास परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो होते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी, जो भी हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि किस आधुनिक यंत्र के आगमन के बाद सूचना, शिक्षा एवं ज्ञान सर्वसुलभ हो गया है। तो कंप्यूटर के आगमन के बाद क्या हो गया है कि सूचना, शिक्षा एवं ज्ञान सर्वसुलभ हो गया, मतलब सभी जगह उपलब्ध हो गया है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि व्यावसायिक बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया। तो व्यावसायिक बैंक का जो राष्ट्रीयकरण किया गया था वो उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारित करने वाली संस्था कौन है। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारित करने वाली जो संस्था होती है वो होती है विश्व बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था। तो भारत में योजना आयोग का गठन जो किया गया था वो किया गया था 15 मार्च 1950 को किया गया था। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि बिहार किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। तो बिहार में कौन सा ऐसा जिला है जिसमें प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो वह जिला कौन सा है? पटना है, जिसमें प्रति व्यक्ति का आय सर्वाधिक है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि बताइए कि लीची का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है। तो वो है भारत, जो कि हमारा देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कौन सा भारतीय राज्य गरीबी के कुचक्र का शिकार है। तो कौन सा है? भारत, बिहार है, सॉरी भारत नहीं बिहार है। और भारत में ही बिहार सिहार सब कुछ आ जाता है, समझ रहे हैं, तो बिहार है। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना के लिए सर्वमान प्रमाणित संस्था है। तो सर्वमान एवं प्रमाणित जो संस्था होती है वो होती है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन संस्था होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। तो 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक के समय को क्या कहा जाता है? वित्तीय वर्ष कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि तीसी, तीसी नहीं सॉरी तीसा की भयानक आर्थिक मंदी से उबरने के लिए किसने सुझाव दिया था? ये क्वेश्चन पूछा जाता है, हर बार पूछा जाता है, इसलिए इसे नोट कर लीजिएगा। तो कौन दिए थे? प्रोफेसर केन्स ने दिया था। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि गरीबी के कुचक्र को किसने परिभाषित किया है। तो गरीबी के कुचक्र को जो परिभाषित किए थे वो थे रैगनर नर्क्स थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बताइए कि अर्थशास्त्र किनकी रचना थी। तो अर्थशास्त्र जो था वो रचना किसकी थी? चाणक्य की रचना थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपसे कहूँगा कि आप जरूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करने की कोशिश मत करिएगा। सो गाइस, पूछा जाता है कि राष्ट्रीय आय समिति का गठन किस वर्ष हुआ था? तो राष्ट्रीय आय समिति का जो गठन हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बताइए कि हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? तो पत्र मुद्रा जो होता है उसे वैधानिक मान्यता प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन प्लास्टिक मुद्रा के रूप में प्रचलित है। इसमें आप क्वेश्चन फंस जाएगा आपका, और ये पेपर में पूछा जा गया, गया है 2020 में। तो आपसे पूछा जाएगा तो आप बताएंगे एटीएम को। किसे कहा जाता है? एटीएम को प्लास्टिक मुद्रा भी कहा जाता है। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बताइए कि किसने कहा था कि आधुनिक विश्व में उद्योग मुद्र रूपी वस्त्र धारण किए हुए है? तो पीगू जो थे उन्होंने सबसे पहले कहा था। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बताइए कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना किस वर्ष की गई? तो वो किया गया था 1975 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, बताइए कि भारत की वित्तीय, वित्तीय कहा जाता है राजधानी किस शहर को कहा गया है? तो मुंबई ऐसा शहर है जिसे वित्तीय राजधानी कहा जाता है। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? तो भारत में सहकारिता आंदोलन का जो प्रारंभ हुआ था वो 1904 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना किस महापुरुष के नाम पर है? तो महात्मा गांधी जी के नाम पर रखा गया है। सो गाइस, आज हमने आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जो कि UPCATET के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में अगर आप UG and PG agriculture entrance exam देने वाले हैं एडमिशन के, तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए आपसे यही कहूँगा कि अगर हमारे चैनल पे नहीं है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, और हमारे प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पे बहुत सारी एग्रीकल्चर की वीडियो पड़ी है, आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए गाइस, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।